द्वितीय राष्ट्रीय स्तरीय क्रिकेट टूर्नामेंट 2022-23 रांकावत समाज नागौर के द्वारा का शानदार आगाज। नागौर में नागौर रांकावत समाज के द्वारा द्वितीय राष्ट्रीय क्रिकेट टूर्नामेंट का उद्घाटन हुआ आज, जिसमें पहले मैच में जोधिया इलेवन ने रांकावत रॉयल को हराया। इसके बाद उद्घाटन समारोह में मुख्य अतिथि के तौर पर बिरामी संस्था के अध्यक्ष फूटर दास जी, अरावली संस्था के अध्यक्ष हस्तीमल जी, पूर्व गोडवाड़ संभाग के अध्यक्ष भंवर लाल जी गोयल, पूर्व राष्ट्रीय मंत्री अखिल भारतीय निर्मल जी टॉक, वर्तमान संभागीय मंत्री प्रहलाद जी रानकावत, पूर्व राष्ट्रीय प्रचार मंत्री रतन लाल जी रानकावत, मोहन महाराज जी, प्रोफेसर भवानी शंकर जी हनरवश आदि का स्वागत सत्कार आयोजन समिति की तरफ से किया गया गया। भजनों में उल्लेखनीय योगदान के लिए सुनीता स्वामी का व अन्य खेलों में उल्लेखनीय योगदान के लिए भी विद्यार्थियों को सम्मानित किया गया। इस क्रिकेट टूर्नामेंट के भामाशाहों का भी सम्मान किया गया। मंच पर उपस्थित अतिथियों ने इस भव्य आयोजन के लिए आयोजन कमेटी को बहुत बहुत साधुवाद दिया। एकता और संगठन के लिए समाज में ऐसे आयोजन होने चाहिए। अरावली संस्था के अध्यक्ष हस्तीमल जी ने अपने यहाँ होने वाले अगले गोडवाड़ संभाग के क्रिकेट टूर्नामेंट में नागौर समाज को भी भावभरा आमंत्रण दिया। प्रोफेसर भवानी शंकर जी ने सभी अतिथियों का परिचय दिया। वह निर्मल जी टाक ने भी अपने विचार व्यक्त किए कि इस तरह के आयोजन से समाज में अच्छा मैसेज आता है। एकता, भाईचारा, समन्वय, एक दूसरे को जानना, दूसरी भाषा में कहे स्नेह मिलन सम्मेलन के तौर पर भी हो जाता है। इसके बाद दूसरे मैच में रानकावत टाइगर ने मेलबर्न स्टार को हराया और तीसरे मैच में बालाजी कुचामन ने नागौरी बुल्स को हराया। कल चार मैच खेले जाएंगे। सुबह साढ़े आठ बजे से पहले मैच खेला जाएगा। नागौर रांकावत समाज ने पूरे भारतवर्ष के रानकावत समाज के खेल प्रेमियों को भाव भरा निमंत्रण दिया है कि इस खेल के आयोजन में खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करने के लिए जरूर पधारें। कल क्रिकेट के साथ साथ दूसरे खेलों का आयोजन भी होगा, जिसमें रस साक्षी, नींबू चम्मच और चित्रकला प्रतियोगिता का भी आयोजन कल होगा। आयोजन कमेटी का भव्य आयोजन करने के लिए सभी ने धन्यवाद दिया व आयोजन कमेटी के अध्यक्ष रामअवतार जी मीन धनिया ने सभी अतिथियों का आभार व्यक्त किया।